जन्मत में बेसिक शिच्छा विभाग दोरा सम्मार को रीजिनल स्वोर्स स्टेडिया में बेसिक शिच्छा बाल क्रिड़ा एवं सांस्कृतिक सम्मारों का आयवजिन किया गया जिसमें मोख यातिती के रूप में पहुंचे महापौर डॉक्टर मंगलेश शिवास्तों ने क खेल कूदवा सांस्कृतिक परतियोगिता का शुबारं हुआ जो कि दो दिनों तक चलता रहेगा जिसमें ब्लॉक अस्तर से जो बच्चे चुने गए हैं इस करिक्रम में भाग ले रहे हैं इसमें विभीन तरह की परतियोगिता चला ही जा रही हैं जिसमें एथलेटिक्स बास्केटवाल बालीवाल सांस्कृतिक करिक्रम शामिल है जिसका समापन मंगलवार को होगा इस परतियोगिता में जो लोग विजए हूँगे वो परदेश अस्तर तक आयजीत परतियोगिता में भाग लेंगे प्रतियुगिता में कैसे लाया जाए हमेशा चिंतित रहते हैं और इस विशह पे एक बार उन्होंने बड़ी लंबी वारता सभी प्रबंदकों और प्रदानाचारियों से केती थी और चोटे चोटे स्कूल हैं हमारे प्राथमिक विद्याला हैं जिनकी दशा बीच में बड़ी सोचनी है हो गई थी उसको किस तरह से सवारा जाए और जो एक प्राइवेट स्कूलों का पाल लिया गया है कि बहुत जादा वो हमसे आगे हैं तो मैं आपको यह आश्वस्त कर देता हूँ कि हमारे शिक्षक और शिक्षकाएं जो सरकारी विद्यालों में हैं प्राथमिक विद्यालों में हैं उनसे कहीं न कहीं बहतर है सभी से प्राइवेट स्कूलों कितनी संभावना हैं अब मैं समझता हूँ कि अपार संभावना हैं जितना हम और आप शायर प्रदर्शन करेंगे आप सभी को बहुत बहुत शुक्त कावनाएं आप सभी को पुना प्रणाम निमेजित करते हुए अपनी वाने को करने के लिए हमारे आदर्नी जिनाथ है मांगे महापौर महादेग के प्रती अपनी प्रतंगेता प्रिशित करता है कि आदर्ने के लिए तत्पर है इस समद में गौरपुनी से बात करते हुए नगर शिचा अधिकारी नरेंदर सिंग ने कहा बच्चों की खेल पूद प्रतियुगता जो संकुल अस्तर से फिर बलाक अस्तर से होते हुए जो बच्चे वहाँ से चुने गए हैं बिविन प्रतियस परदाओं में एथलेटिक्स में है सांस्कृतिक कार्शक्रम में है कबड़ी है खोको है बास्केटबाल है बालीबाल है वहाँ से जीत करके यहाँ पर आय हुए है उन बच्चों के द्वारा जन्पद अस्तर पर टजबा किया जाएगा ज्श से आरम होकर मान्दी मेयर डाक्टर मंगलेश जी के द्वारा उसका सुभारम किया गया है आज दीर आरम होगा, आरम होने के बाद कल इसका समापन होना है और उन अत्परताओं में जो बच्चे यहां से विजयी गोसित होंगे, वो पिर प्रदेश अस्तर पर आयोजीत होने वाले विविन प्रतियोगताओं में उसका अपना प्रतिभाग करेंगे। झाले विजयी गोसित होने करेंगे।